नमस्ते मित्रों, कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है आप आरोग्य होंगे। आज इस श्रृंखला में डाइट एंड न्यूट्रिशन में इस कड़ी में हम बात करने जा रहे हैं कि वो सब क्या-क्या साइड इफेक्ट्स हैं जो कि आज मार्केट में अवेलेबल हैं। कई तरह के Quick-fix Diet यानी कि Quick-fix आइडिया, पंद्रह दिन में इतना किलो वजन, पंद्रह दिन में इतना ये चर्बी घटा लीजिए, ये बेल्ट पहन लीजिए, क्रीम लगा लीजिए, तरह तरह की। तो इन सब की साइड इफेक्ट्स क्या होती है, इनसे मैं आपको अवगत करा सकूँ ताकि आप वह सस्टेनेबल तरीका अपनाने पर विचार कर सकें। तो कोई भी आहार जो जल्दी ठीक करने के विचारों पर आधारित है, पहली बार काम करता प्रतीत तो होता है, लेकिन इसे बनाए रखना बड़ा ही असंभव होता है। इनमें से कई आहार वास्तव में हमारे लिए खराब हो सकते हैं, जो कि हमारे रेंज ऑफ फूड हैं और रेंज ऑफ न्यूट्रिशन है जो हम खाते हैं, उन सबको सीमित कर देते हैं। यानी कि हम उन सारे पोषक तत्वों जो हमें भोजन से मिल रहे हैं, क्योंकि वो सब हम भोजन में शामिल ही नहीं कर रहे हैं, तो उन सारे पोषक तत्वों से भी हम वंचित रह जाते हैं। जब भी हम वह रेजाइम सेट करते हैं तब तक तो कुछ दिन तक चलता है, सप्ताह दो सप्ताह तक, और जैसे उस रिजाइम को छोड़ते हैं तो निश्चित रूप से हमारे द्वारा जो भी खाया गया सारा वाय जो हम खाते हैं और वजन घटता है, फिर से वजन वापस यानी कि पाइलिंग बैक हो जाता है। तो अगर हमारा उद्देश्य है वेट को लूज करना, तो हमारा शॉर्ट टर्म में यह डाइट मदद कर सकता है। लेकिन इसमें समस्या यह है कि अधिक लंबे समय तक यानी कि परमानेंटली अगर आपको स्टिक करना है तो अपने लाइफ स्टाइल में भी चेंजेज लाने पड़ेंगे उन डाइट्स के साथ, जो कि होते नहीं हैं। लोग यह चाहते हैं कि ये Quick-fix Diet ही हमारा सारा काम कर देगा, इसके बाद हमें कुछ करना नहीं है, जबकि होना यह चाहिए कि उसके साथ आपको लाइफ स्टाइल चेंजेज भी जरूरत है। बहुत सारे आदमी यह छोटा सा ही थोड़ा दो किलो चार किलो घट गया और वो खुश हो जाते हैं और फिर वो फिर नॉर्मल ही जो अपना उनका पुराना आदत था उसी पर आ जाते हैं जो, और फिर से उनका वही वजन हो जाता है। उच्च प्रोटीन और कम कार्ब आहार यानी कि हाई प्रोटीन और लो कार्ब डाइट में आवश्यक विटामिनों की जो हमारे शरीर के सेल को, टिश्यू को चाहिए, उसमें कमी हो जाती है और इसके साथ ही हम कब्ज के भी शिकार हो जाते हैं, यहाँ तक कि हमारी हड्डियों का बिगड़ना भी शुरू हो जाता है, लैक ऑफ नेसेसरी विटामिन हो जाते हैं, कंस्टिपेशन है और बोन डिटेरिएशन भी शुरू हो जाता है। ऐसे आहार जो कि एक भोजन या खाद्य पदार्थों के समूह पर ध्यान केंद्रित करते हैं, वह बड़ा ही ड्रामेटिकली हमारे वेट लॉस का अनुभव तो करा देते हैं, पर जैसे ही आप सामान्य आहार पर वापस आते हैं वह फिर से वजन को वापस ले आता है। यानी कि वेट रिटर्न कर लेता है नॉर्मल राइट, नॉर्मल डाइट पर आते ही। तो आपको यह समझना है कि ये Quick-fix Diet हमारे लिए कितना लंबा समय तक चल सकता है। इन आहारों के पहली बार कम करने का कारण यह होता है कि वसा के साथ जो भी तरल पदार्थ आप होते हैं, जो फ्लूइड मटेरियल हैं हमारे साथ, इनको ये रिड्यूस करता है, ना कि फैट को, क्योंकि फैट तो हमारे उस सेल में एक एक सेल तक पहुंच जाते हैं, उन ऑर्गन तक पहुंच जाते हैं, तो वहां तक इनकी पहुंच होती नहीं। इनकी पहुंच मात्र होती है हमारे शरीर में मौजूद जो जल हैं और तरल पदार्थ, उन्हें ये घटा देते हैं। और अंत में होता क्या है, भूखमरी के खतरे का सामना, यानी कि थ्रेट ऑफ स्टारवेशन करने वाला यह शरीर हमें बना देता है और इसे प्राप्त होने वाले भोजन से यह चिपक जाता है और अधिक वजन और ज़्यादा वजन हटाने से यह साफ इनकार कर देता है, यानी कि फ्लैटली रिफ्यूज कर देता है कुछ भी और वजन घटाने से। तो इस वीडियो में आप जरूर अवगत हो गए होंगे कि हमें कभी अगर वेट लॉस या फैट लॉस करना ही चाहते हैं तो आप सस्टेनेबल तरीका बनाएं, उसे करें जो कि आप चला सकें। और ये साइड इफेक्ट जो कि आपको कई तरह की विटामिन्स की कमी हो सकती है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी हो सकती है और खनिज लवण की कमी करा सकता है, क्योंकि जब तक हम संपूर्ण आहार लेंगे नहीं तब तक संपूर्ण पोषक तत्वों की कमी, उसकी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है इसके साइड इफेक्ट से आप अवगत हुए होंगे और यह भी आशा करता हूं कि इसके साइड इफेक्ट में ना पड़ें और सस्टेनेबल तरीका मनाएं। यही उद्देश्य है हमारे डाइट एंड न्यूट्रिशन प्लेलिस्ट का, उस सीरीज का। बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे साथ निरंतर बने रहते हैं उसके लिए।